क्वेश्चन नंबर चौदह, नगर मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की शैली होती है। ऑप्शन ए है मिश्रित, ऑप्शन बी है पूर्व भारतीय, ऑप्शन सी है उत्तर भारतीय, ऑप्शन डी है दक्षिण भारतीय। आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा ये सी होगा जो राइट आंसर है, उत्तर भारतीय। चलिए इसका हम लोग देख लेते हैं Anlysis को। Anlysis में देखिए आपका राइट आंसर है क्या, तो ऑप्शन सी उत्तर भारतीय। देखिए आपके सामने है, देखिए क्या कहता है कि नगर मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की उत्तर भारतीय शैली होती है। दूसरा पॉइंट कहता है कि नगर शैली का प्रसार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत माला तक देखा जा सकता है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है कि वास्तुशास्त्र के अनुसार नगर शैली की मंदिर में चतुष्कोण चतुष्कोण स्वरूप देखने को मिलता है। याद रखिएगा जो नगर शैली है उस मंदिरों में चतुष्कोण स्वरूप देखने को मिलता है। अगला पॉइंट है कि दक्षिण भारत के मंदिरों की वास्तुकला द्रविड़ शैली कहलाती है। जो भारत के, याद रखिएगा, दक्षिण भारत में है जो मंदिरों की वास्तुकला को क्या कहते हैं, तो द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। चलिए देखते हैं अगला पॉइंट की ओर देखते हैं। देखिए अगला पॉइंट क्या कहता है कि मध्य भारत के मंदिरों के निर्माण में नगर और द्रविड़ दोनों शैलियों का प्रभाव पड़ा, यह बेसर शैली कहलाती है। क्या कह रहा है कि मध्य भाग, मध्य भारत बोला है कि मध्य भारत के मंदिरों के निर्माण में नगर और द्रविड़ दोनों शैलियों का प्रभाव पड़ा है, जिसको क्या नाम से जानते हैं, तो बेसर शैली के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। अगला बोला है कि पंचायतन शब्द मंदिर रचना शैली से संबंधित है। एक हिंदू मंदिर तब पंचायतन शैली कहलाती है। एक हिंदू जो मंदिर है उसी के नाम से पंचायतन शैली के नाम से जानी जाती है। अगला पॉइंट है कि जब मुख्य मंदिर चार सहायक मंदिरों से घिरा होता है। आगे देखिए आपके सामने अगला क्वेश्चन आ गया। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। देखिए पंद्रह ये कहा कि मानव के कंधे का जोड़ डॉट डॉट संधि का एक उदाहरण है। जो मानव का जोड़ होता है, याद रखिएगा, जो हड्डी से नहीं मिलकर नहीं जोड़ते हैं उसको तो क्या बोलते हैं, तो याद रखिएगा पहला ऑप्शन ए है चुराए, ऑप्शन बी है अचल, ऑप्शन सी है वॉल और सॉकेट, ऑप्शन डी है कोर। आपका राइट आंसर होगा सी होगा, जो क्या है तो याद रखिएगा बॉल और सॉकेट है, याद रखिएगा। चलिए इसका Anlysis की ओर हम लोग देखते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर है। देखिए पॉइंट क्या कहता है, कहता है कि मानव के कंधे का जोड़ बॉल और सॉकेट संधि का एक उदाहरण है। दूसरा है कि बॉल और सॉकेट ज्वाइंट एक प्रकार की संधि स्नेह की जोड़ है। याद रखिएगा जो हड्डी को इकट्ठा नहीं किया जाता है, जोड़ा जाता है, तो याद रखिएगा वो बॉल सॉकेट के द्वारा जोड़ा जाता है। जो यहाँ नहीं है, कमर के पास भी है, उसके बाद नहीं केहुनी के पास भी है, वहाँ पर बॉल सॉकेट वहाँ पर उपस्थित होता है जो टर्न कर सके। आगे है पॉइंट, जिसमें गेंद के आकार की एक गोल अस्थि की सतह कप के समान दूसरी अस्थि के धस, क्या कह रहा है, धसकन में समा जाती है। ये धसकन का मतलब ये कटोरा की तरह नहीं समान रहेगा और उसी में जाकर सॉकेट ये चपक जाएगा और वहीं जाकर हम लोग का काम करता है पार्ट। जैसे यहाँ पर है तो देखिए ये वाला ऐसे ऐसे घूम रहा है ना, तो ये सॉकेट लगा हुआ है, याद रखिएगा। अगला है, देखिए क्या कहता है अगला पॉइंट देखिए आपके सामने है कि कंधा तीन हड्डियों का बना होता है। पहला हंसली, उसी को क्या कहते हैं, क्लेविकल कहते हैं। कंधे की हड्डी उसको क्या कहते हैं, स्कैपुला कहते हैं। और प्रसंडिका जो ह्यूमरस का काम करता है, और उसके साथ ही मांसपेशियां कंडर के शोध शोध और बंध भी सम्मिलित हैं। अगला पॉइंट कहता है कि अस्थियों की सामान्य वृद्धि के लिए विटामिन डी की आवश्यक होता है। जो विटामिन डी है याद रखिएगा इसी का आवश्यकता होती है। अगला पॉइंट कहता है याद रखिएगा अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट कहते हैं। याद रखिएगा अस्थि के अस्थि को क्या कहते हैं, जोड़ को लिगामेंट कहते हैं। ये एग्जाम में कई बार आ चुका है। मांसपेशी और अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं, तो टेंडन कहते हैं, याद रखिएगा। वयस्क मनुष्य में 206 हड्डी होती है। वयस्क जो मनुष्य है उसमें 206 हड्डी होता है। अगला है कि जन्म के समय शिशुओं में लगभग 300 हड्डी उपस्थित होता है। जब शिशु जन्म लेता है तो उस समय याद रखिएगा 300 हड्डी उपस्थित होता है। चलिए आपके सामने है आठ नंबर नहीं सोलह नंबर क्वेश्चन। देखिए सोलह नंबर को आप पढ़िए क्या कहता है। देखिए सोलह नंबर देखिए क्या बोला कि महिला महिला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में छह विकेट लेने वाली एक मात्र भारतीय स्पिनर कौन है जो एक मैच में काम की है। याद रखिएगा एक ही मैच में ये छह विकेट ली है। कौन महिला है? तो देखिए स्मृति मंधाना, दूसरा है शेफाली वर्मा, तीसरा है ये दीप्ति शर्मा और चौथा है पूनम यादव। आपका राइट आंसर होगा ये सी होगा जो राइट आंसर है, जो क्या है तो दीप्ति शर्मा है, याद रखिएगा। इसकी Anlysis की बात करते हैं तो देखिए ऑप्शन सी होगा जो राइट आंसर होगा। अब देखिए इसका क्या कहता है, ये बोला कि महिला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में छह विकेट लेने वाली एकमात्र भारतीय स्पिनर दीप्ति शर्मा है एक मैच में, याद रखिएगा। अगला है कि सौ, सौ विकेट लेने वाली प्रथम महिला जो डायना इदुलजी है, याद रखिएगा डायना इदुलजी जो है कि सौ विकेट वो ली है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम महिला जो मिताली राज है, ये दोहरा शतक मारी है तो यही बनाने वाली जो मिताली राज है। अगला देखते हैं पॉइंट आपके सामने उपस्थित है, देखिए पॉइंट, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान मिताली राज क्रिकेट के सभी प्रारूपों में मिलाकर विश्व में सबसे ज्यादा रन बनाने वाली महिला खिलाड़ी बन गई है। विश्व में सबसे नंबर वन पर अधिक रन बनाने वाली जो मिताली राज है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि क्रिकेट के सभी प्रारूपों में डेब्यू, डेब्यू करने वाली सबसे युवा महिला खिलाड़ी जो है शेफाली वर्मा है, याद रखिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह को देखिए, सत्रह है आपके सामने। देखिए सत्रह क्या बोलता है कि दोहा में छह कतर इंटरनेशनल कप में भागे तोलन, भागे तोलन के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता? कौन भाई जीता था? याद रखिएगा जो दोहा कतर में इंटरनेशनल हुआ था, तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन ए है, याद रखिएगा जेम जेरेमी लाल रितुंगा, दूसरा है ये बी नंबर मैनन लाज, ऑप्शन सी है अनीस मिशेल, ऑप्शन डी है साइखोम मीराबाई चानू। आपका राइट आंसर है, याद रखिएगा जो कौन है तो डी आपका राइट आंसर है। कौन? तो साइखोम मीराबाई चानू जो क्या की थी तो दोहा में याद रखिएगा स्वर्ण पदक जीती थी। देखिए इसका एनालिसिस की बात करते हैं, ऑप्शन डी है जो राइट आंसर है। देखिए ऑप्शन डी जो राइट आंसर है। पॉइंट क्या कहता है कि दोहा में छह हैं, कतर इंटरनेशनल कप में भरतोलन भरतोलन के लिए स्वर्ण पदक साइखोम मीराबाई चानू जीता है, याद रखिएगा। कितना केजी का था तो याद रखिएगा उनचास किलोग्राम वर्ग में, उनचास किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक मीराबाई चानू ने जीती है। अगला है कि मीराबाई चानू मणिपुर राज्य की, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि मीराबाई चानू किस राज्य से संबंधित है, तो याद रखिएगा मणिपुर राज्य से का रहने वाली है। टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने रजत पदक भी जीती है, याद रखिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन अठारह नंबर। देखिए अठारह नंबर क्या कहता है। अठारह नंबर है कि पाचन तंत्र का कौन सा भाग यकृत और अग्नाशय से स्राव प्राप्त करता है। कह रहा है कि पाचन तंत्र का कौन सा भाग यकृत और अग्नाशय से स्राव प्राप्त करता है। ऑप्शन ए है छोटी आंत, ऑप्शन बी है आमाशय, ऑप्शन सी है पित्ताशय, ऑप्शन डी है बड़ी आंत। याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा जो ए होगा, जो छोटी आंत स्राव करता है, याद रखिएगा। चलिए एनालिसिस की बात करते हैं। देखिए अठारह का राइट आंसर ए होगा। देखिए अगला पॉइंट क्या कहता है कि पाचन तंत्र का छोटी आंतें यकृत और अग्नाशय से स्राव प्राप्त करता है। दूसरा है पॉइंट कहता है यकृत से निकलने वाला पित्तरस भोजन को छोटी आंत में भार क्षारीय बना देता है। जो क्षारीय होता है यकृत से निकलने वाला पित्तरस भोजन को छोटी आंत में क्षारीय बना देता है, याद रखिएगा। ये अग्नाशय से पेनक्रिएटिक जूस छोटी आंत में पहुंचता है। मनुष्य की आंत की लंबाई छः से सात मीटर होती है। जो छोटी आंत की लंबाई है छः से सात मीटर है, याद रखिएगा। शाकाहारी में, शाकाहारियों में छोटी आंत की लंबाई अपेक्षाकृत अधिक होती है, जिससे भोजन अवशोषण हेतु अतिरिक्त पृष्ठ क्षेत्र, पृष्ठ क्षेत्र मिल सके, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है देखिए क्या कहता है अगला पॉइंट कि छोटी आंत तीन भागों में विभक्त होती है। छोटी आंत जो है तीन भागों में विभक्त है। देखिए कौन कौन, पहला ग्रहणी जिसको क्या कहते हैं, ड्यूडेनम कहते हैं। दूसरा है अग्र क्षुद्रांत, उसको जेजुनम कहते हैं। तीसरा है क्षुद्रांत जिसको इलियम के नाम से जाना जाता है। यही तीन है जो भाग, याद रखिएगा। बड़ी आंत कोई एंजाइम स्राव नहीं करती, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है। बड़ी आंत जो एंजाइम स्रावित नहीं करती, याद रखिएगा। इसका तीन भाग होते हैं, पहला है सीकम, दूसरा है मलाशय, तीसरा है कोलन, याद रखिएगा। चलिए अगला देखिए क्या कहता है। ये कहता है अगला कि पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली होती है। जो पित्ताशय का आकार होती है तो याद रखिएगा नाशपाती के समान होती है, जिसमें एक रीत से निकलने वाला पित्त जमा रहता है, याद रखिएगा। चलिए अगला पॉइंट को हम लोग देखते हैं। अगला पॉइंट आपके सामने है, क्या कहता है अगला पॉइंट देखिए, कहता है कि अग्नाशय के ऑक्सीटिक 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 है कोशिकाओं से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक का सूत्र होता है HCl। क्या होता है हाइड्रोक्लोरिक का सूत्र? तो HCl होता है, यानी अम्ल निकलता है जो भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को नष्ट कर देता है, याद रखिएगा। कौन नष्ट करता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, याद रखिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगला पॉइंट को देखते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन है उन्नीस नंबर। कौन क्वेश्चन? तो उन्नीस नंबर। किस वर्ष में भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है? कौन अनुच्छेद के अंतर्गत? ये याद रखिएगा, मौलिक क्या बोला है कि मौलिक कर्तव्य को किस अनुच्छेद के अंतर्गत जोड़ा गया है? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ सड़सठ के अनुसार, उन्नीस बी है उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ तिरासी के अनुसार, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार। इसका राइट आंसर है, याद रखिएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार जोड़ा गया है मौलिक कर्तव्य को, याद रखिएगा। इसका देख लेते हैं, Anlysis की बात करते हैं। देखिए उन्नीस का आपका राइट आंसर डी है, याद रखिएगा। इसका पॉइंट क्या कहता है कि उन्नीस सौ छिहत्तर में भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है। अगला देखते हैं पॉइंट, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में कांग्रेस पार्टी ने सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया। याद रखिएगा, ये भी पॉइंट कई बार आ चुका है। जबकि उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में कांग्रेस पार्टी, कौन सी पार्टी थी? कांग्रेस पार्टी सरदार स्वर्ण सिंह समिति के गठन किया गया था उस समय, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान में मौलिक कर्तव्य को समावेश किया गया है, याद रखिएगा। चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं। अगला पॉइंट क्या कहता है, आपके सामने उपस्थित है। देखिए कह रहा है कि मौलिक कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य जो है रूस से लिया गया है, जो यहाँ पर लागू किया जाता है। कहाँ से लिया गया है? तो रूस से, याद रखिएगा। इसे संविधान का भाग चार के क में, मौलिक कर्तव्य को भाग के चार के क में रखा गया है, अनुच्छेद इक्यावन के क के तहत रखा गया है, याद रखिएगा मौलिक कर्तव्य को। ये कहता है पॉइंट कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा दस मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है, याद रखिएगा। कितना? तो ये कितना जोड़ा गया है? दस मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। चलिए अगला देख लेते हैं पॉइंट। अगला क्या कहता है, ये कहता है कि छिहत्तर छियासी है, छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के द्वारा अनुच्छेद इक्यावन के क में एक और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है। एक और, तो याद रखिएगा दस गो और एगो और, तो कितना हो जाएगा? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो जाएंगे। जो छः से चौदह वर्ष के जो बच्चा है उसको शिक्षा देने का अधिकार है, उसको मौलिक कर्तव्य में रखा गया है। देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगला पॉइंट क्या कहता है, वही कहता है कि वर्ष की आयु जो छः से कितना, छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चे होते हैं उनको ये क्या कह रहा है, शिक्षा का अवसर प्रदान करना प्रत्येक अभिभावक का मौलिक कर्तव्य है, याद रखिएगा, इसको जोड़ा गया है। अगला पॉइंट कहता है कि वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितना, तो दस गो और एक ये वाला जोड़ दिया गया है, तो टोटल नहीं कितना हो जाएगा, ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो जाएगा, याद रखिएगा। उसी को मूल कर्तव्य भी कहा जाता है। देख बीस नंबर क्वेश्चन, किसी उनका बच्चों की कहानी पुस्तक एक, एक काल्पनिक चरित्र है। ऑप्शन ए है Charlie and the chocolate factory, option B है सालोटस बेव, सी है माटिल्डा, याद रखिएगा, डी है एलिस एडवेंचर्स इन वंडरलैंड। याद रखिएगा जो राइट आंसर ये होगा Charlie and the chocolate factory, जो राइट आंसर ये है। देखिए इसका Anlysis को देख लेते हैं, क्या कहता है Anlysis. देखिए विली वोंका बच्चों की कहानी पुस्तक Charlie and the Charlie and the chocolate factory का एक काल्पनिक चरित्र है। चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने उपस्थित है कौन भाई, तो 21 नंबर। क्वेश्चन 21 नंबर क्या कहता है, निम्नलिखित में से किस योजना के तहत सूक्ष्म इकाइयों से संबंधित विकास और पुनर्वित्तपोषण गतिविधियों के लिए भारत सरकार द्वारा एक नई संस्था स्थापित की गई है? पहला है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री जनधन योजना, ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ऑप्शन डी है प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना। आपका राइट आंसर होगा ई होगा जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसका राइट आंसर है। इसका Anlysis की बात करते हैं, ऑप्शन ए जो राइट आंसर है। क्या कहता है पॉइंट, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत सूक्ष्म इकाइयों से संबंधित विकास और पुनर्वित्तपोषण गतिविधियों के लिए भारत सरकार द्वारा एक नई संस्था स्थापित की गई है। अगला पॉइंट कहता है सरकार ने इस योजना को अप्रैल 2015 में गैर कारपोरेट गैर कृषि छोटे सूक्ष्म उद्योग को 10 लाख रुपए, याद रखिएगा कितने लाख रुपए, तो 10 लाख रुपए तक का ऋण प्रदान करने हेतु लॉन्च किया है। कितने लाख, तो 10 लाख रुपए, याद रखिएगा। अगला पॉइंट को देखते हैं। अगला पॉइंट क्या कहता है, यह योजना बैंकों, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां और सूक्ष्म वित्त संस्थाओं जैसे विभिन्न वित्तीय संस्थानों संस्थानों के माध्यम से गैर कारपोरेट लघु व्यवसाय क्षेत्र के को वित्त पोषण प्रदान करती है। लघु का मतलब होता है छोटा जो व्यवसाय है, याद रखिएगा। क्या कहता है कि मुद्रा यानी micro units micro units development and refinance agency limited सरकार द्वारा स्थापित एक वित्तीय संस्था है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि मुद्रा ऋण तीन श्रेणियों में प्रदान किए जाते हैं। जो मुद्रा है वो पैसा को तीन भागों में बांटा गया है, तो ये कैसे, पहला पॉइंट है शिशु पचास हजार रुपए तक ऋण ले सकता है। दूसरा पॉइंट है किशोर पचास हजार रुपये से पाँच लाख रुपए तक वो ऋण ले सकते हैं, याद रखिएगा। तीसरा पॉइंट है तरुण पाँच लाख से दस लाख रुपए तक के ऋण ले सकते हैं, याद रखिएगा। अगला पॉइंट हम लोग का समाप्त होता है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है बाईस। कौन क्वेश्चन? तो बाईस नंबर क्वेश्चन ये कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा महाराष्ट्र के एक संत है? महाराष्ट्र के कौन एक संत थे भाई? तो देखते हैं। ऑप्शन ए है भाखन, दूसरा है सुंदरदास, सी नंबर है दादू दयाल, ऑप्शन डी है चोखा मेला। याद रखिएगा जो महाराष्ट्र के संत है चोखा मेला जो राइट आंसर है। देखिए इसका Anlysis की बात करते हैं तो Anlysis आपके सामने है। ऑप्शन क्या है? तो बाईस का डी है जो राइट आंसर है, याद रखिएगा। चोखा मेला महाराष्ट्र के एक संत थे। अगला कहता है कि संत चोखा मेला जी ने कई अभंगों अभंगों जिसको भज भजन की रचना की है। जो चोखा मेला जो है संत जो कई रचना किए थे, कई ये जान जाइए क्या बताए थे, तो भजन, भजन के बारे में भी वो लिखे थे बहुत सारे। अगला है पॉइंट कि इसके कारण उन्होंने भारत का दलित महार जाति का पहला महान कवि कहा जाते हैं। कौन सा? तो याद रखिएगा महार जाति, एक महार जाति होता है उसी से ये बिलोंग करते हैं। चोखा मेला याद रखिएगा बचपन से ही संत नामदेव के शिष्य थे, नामदेव के वो शिष्य थे। कौन? तो चोखा मेला। चोखा मेला वारकरी संप्रदाय से संबंधित थे, याद रखिएगा। दादू दयाल भक्ति काल में ज्ञान ज्ञानाश्रयी ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख संत कवि थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने उपस्थित है तेईस नंबर क्वेश्चन। देखिए तेईस नंबर क्या कहता है क्वेश्चन। देखिए तेईस नंबर कहता है कि आमतौर पर मीटर से अधिक ऊंची खड़ी पहाड़ी की पर्वत के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। ऑप्शन ए है एक हजार, ऑप्शन बी है पाँच सौ, ऑप्शन सी है आठ सौ, ऑप्शन डी है छः सौ। इसका राइट आंसर है ये डी होगा जो राइट आंसर है, याद रखिएगा छः सौ। इसका Anlysis की बात करते हैं तो देखिए इसका Anlysis तेईस का ऑप्शन डी होगा जो राइट आंसर है। देखिए क्या कहता है कि आमतौर पर 600 मीटर से अधिक ऊंची खड़ी पहाड़ी की पर्वत के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। अगला पॉइंट कहता है कि पर्वत उस श्रेणी अथवा ऊंच स्थान को कहते हैं। अगला कहता है कि जिस ढाल तीव्र हो तथा अपने समीपवर्ती क्षेत्र से इतना अधिक हो कि वह दूर से ही स्पष्ट रूप से दिखाई दे सके तथा उसका शिखर क्षेत्र पठार से विपरीत संकुचित हो। अगला पॉइंट क्या कहता है, देखिए पॉइंट कहता है कि पर्वत कई रूपों में पाए जाते हैं। पर्वत कई रूपों में पाए जाते हैं, कौन कौन? तो पहला है पर्वत कटक, दूसरा है पर्वत श्रेणी, तीसरा है पर्वत श्रृंखला, चौथा है पर्वत तंत्र, पांचवा है पर्वत वर्ग, छठा है पर्वत समूह, अगला है पर्वत शिखर। याद रखिएगा कई समूहों में पर्वतों को बांटा गया है। अगला कहता है कि उत्पत्ति के आधार पर पर्वतों को विभाजित किया जाता है। पहला वलित पर्वत, दूसरा ब्लैक पर्वत, तीसरा याद रखिएगा उसी को ब्लैक पर्वत को ही 115 याद रखिएगा गुम्बदाकार पर्वत भी कहते हैं। चौथा है संग्रहित पर्वत, पांचवा है जटिल पर्वत, छठा है अवशिष्ट पर्वत। ये क्या कहता है कि पठार का सर्व प्रमुख गुण समतल और सपाट होना चाहिए, समतल और सपाट होना चाहिए, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन अंतिम जो है, अंतिम से पहले ये 24 नंबर क्या कहता है क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित है। 24 नंबर क्वेश्चन कहता है कि चोल शिलालेखों में तिरुवन तिरुना मट्टू कानी, तिरुना मट्टू कानी को डॉट डॉट के रूप में वर्णित किया गया है। ऑप्शन ए है मंदिरों को भेंट की गई जमीन, बी है गैर ब्राह्मण किसान मालिकों की जमीन, सी नंबर है जैन संस्थानों, क्या है जैन संस्थाओं को दान की गई जमीन, अगला है डी नंबर ब्राह्मणों को भेंट की गई जमीन। आपका राइट आंसर है, याद रखिएगा कौन राइट आंसर है, तो ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर है, मंदिरों को भेंट की गई जमीन, जो मंदिर में नहीं दान किया जाता है उसी को कहते हैं, याद रखिएगा मंदिरों को भेंट की गई जमीन। अगला Anlysis को देख लेते हैं, इसका राइट आंसर है ये ए, याद रखिएगा। क्या कहता है कि चोल शिलालेखों में तिरुना तिरुनाम टुकानी को मंदिरों को भेंट की गई जमीन के रूप में वर्णित किया गया है। दूसरा पॉइंट कहता है कि चोल काल में भूमि के प्रकार, पहला है वेल वेल नौ गाई, उसी को कहते हैं गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि। दूसरा है ब्राह्मदेव, याद रखिएगा ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि, याद रखिएगा। तीसरा है साला भोग, जिसको कहते हैं क्या, तो किसी विद्यालय के रख रखाव के लिए दिया गया भूमि। चौथा क्या कहता है, देखिए चौथा है आपके सामने पलिचंदम, पलिचंदम जैन संस्थानों को दान की गई भूमि। अगला है कि चोल वंश की राजधानी तंजौर थी। कई बार एग्जाम में आ चुका है कि चोल वंश की राजधानी तंजौर थी, याद रखिएगा। राजेंद्र चोल ने गंगई कोंडा चोलपुरम को राजधानी बनाया था, पहला यही राजधानी बना था राजेंद्र चोल को, याद रखिएगा। दूसरा कहता है कि संगम काल में चोल वंश की राजधानी उरैयूर थी। चोल, याद रखिएगा, संगम काल में, संगम जो काल था में चोल वंश की राजधानी कहाँ थी, तो उरैयूर थी, याद रखिएगा। नौवीं शताब्दी में चोल वंश पल्लव वंश के ध्वंसावशेषों पर स्थापित हुआ है। अगला कहता है कि चोल वंश के संस्थापक क्या है, तो याद रखिएगा विजयालय थे। विजयालय जो है चोल वंश के संस्थापक थे, याद रखिएगा। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन इससे आते रहता है। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को अवश्य लाइक करें। देखिए अगला क्वेश्चन जो आज का लास्ट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आपातकाल की उद्घोषणा से संबंधित है? आपातकाल किस अनुच्छेद के अंतर्गत लागू किया जाता है? ऑप्शन ए है 325, ऑप्शन बी है 235, ऑप्शन सी है तीन सौ बावन, ऑप्शन डी है दो सौ ये तिरपन। आपका राइट आंसर है, याद रखिएगा, आपातकाल की घोषणा किया जाता है तो तीन सौ बावन के अंतर्गत किया जाता है। इसका Anlysis की अगर बात करते हैं तो देखिए इसका राइट आंसर है ये ऑप्शन सी जो राइट आंसर है। देखिए ये Anlysis में क्या कहता है कि भारत, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन आपातकाल की उद्घोषणा से संबंधित है, जो ये तीन सौ बावन आपातकाल ये लागू कर सकता है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में है।
कहता है कि राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत ये राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति ही लगा सकते हैं, याद रखिएगा। क्या? तो आपातकाल ये किसके अंतर्गत? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत ये राष्ट्रपति लगाते हैं, याद रखिएगा। ये कहता है कि भारतीय संविधान के भाग ये अठारह, क्या है, अठारह के अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के बीच आपात से संबंधित उपबंध है। अगला पॉइंट कहता है कि मूल संविधान में आंतरिक अशांति शब्द था, जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा प्रतिस्थापित संशोधित कर आंतरिक सशस्त्र विद्रोह जोड़ा गया है, ये याद रखिएगा। अगला पॉइंट क्या कहता है, ध्यान से देखिए। ये कहता है, अगला पॉइंट कहता है कि राष्ट्रीय आपात के समय, राष्ट्रीय आपात के समय सरकार निलंबित नहीं की जाती है, अपितु वह संघ की कार्यपालिका के पूर्ण नियंत्रण में आ जाती है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि प्रथम राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 26 अक्टूबर 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को बाह्य आक्रमण जो चीन द्वारा आक्रमण के आधार पर की गई थी। प्रथम बार जो आपातकाल लगा था तो चीन जब युद्ध नहीं आक्रमण नहीं किया था तो उसी समय आपातकाल लगाया गया था। तो कब? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को, याद रखिएगा। दूसरा है कि द्वितीय राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 3 दिसंबर 1971 ईस्वी को लगाया गया था, जो बाह्य आक्रमण पाकिस्तान द्वारा आक्रमण किया गया था, उसी के आधार पर 3 दिसंबर 1971 को लागू किया गया था, जो राष्ट्रपति किए थे कि प्रधानमंत्री, ये याद रखिएगा। किसके अंतर्गत लागू किया जाता है? तो आपको पहला ही बता दिया है, राष्ट्रपति के द्वारा लागू किया जाता है। अगला कहता है पॉइंट कि भारत के तृतीय राष्ट्रीय आपात की घोषणा ये 25 जून 1975, ये 75 में पहला उन्नीस सौ बासठ, दूसरा उन्नीस सौ इकहत्तर और तीसरा 1975 में आपातकाल की घोषणा किया गया था, याद रखिएगा। को आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने किए थे, जो प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के बिना मंत्रिमंडल के परामर्श के, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि प्रथम राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को बाह्य आक्रमण चीन के द्वारा आक्रमण के आधार पर की गई थी। द्वितीय जब लागू किया गया था कि राष्ट्रपति आपात की उद्घोषणा 3 दिसंबर उन्नीस सौ को बाह्य आक्रमण पाकिस्तान द्वारा आक्रमण के आधार पर की गई थी। अगला कहता है कि भारत में तृतीय राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 25 जून 1975 को अंतरा आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद ने किए थे। पर प्रधानमंत्री श्रीमती उस समय इंदिरा गांधी के बिना मंत्रिमंडल के परामर्श के द्वारा किया गया था। अगला पॉइंट कहता है, देखिए अगला पॉइंट आपके सामने उपस्थित है। क्या कहता है कि मूल संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग नहीं किया गया था। चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में मंत्रिमंडल शब्द जोड़ा गया, याद रखिएगा। अगला पॉइंट कहता है कि अब राष्ट्रीय आपातकाल मंत्रिमंडल के लिखित सिफारिश पर ही सिफारिश पर ही राष्ट्रपति घोषणा कर सकते हैं, याद रखिएगा। ये आज का हमारा ये समाप्त होता है। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।